हमाधी है 5 क। है कैसे है आप लोग है कि हमने जो है जो जलास्ट वीडियो में न बनाया था उसमें ने एकseason के बारे बात कखि़ी जो वीडियो वीपीडियो आगसाम वाथव है उसके बारे में हमने मैरिट को थोड़ा डिसकस आपको अभी में वही बोल रहा हूं कि इतनी कम नी रहने वाली है ठीक है न क्योंकि जिस तरह आपने फॉरस्ट गार्ड का भी वे फॉरस्ट गार्ड का नहीं वन दरोगा वाले रिजर्ट देखा है उसमें कितने ज्यादा कोशन आयोग द्वारा डिलीट किये गए ठीक है य यानि 5 दिसंबर को मौर्निक शिफ्ट थी उसमें भी प्रस्ण सबसे ज्यादा गलत हुए थे और पहली शिफ्ट में भी थे चार दिसंबर को जो थी और 5 दिसंबर की दूसरी शिफ्ट थी उसमें भी कुछ कोशन थे तो कुल मिला कि अगर आप 12-15 के बीच कोशन मानके चल दिसंबर की ठीक है सुबह वाली शिफ्ट में था तो आपके सिफ्ट से साथ कोशन डिलीट हो गए तो वो उसका आपको बेनेफिट मिलेगा ठीक है लेकिन जो 4 दिसंबर को पेपर था हो सकता है उसमें पांच ही कोशन रो डिलीट ठीक है और जो पांच को सेकंड सिफ्ट उसमें हो सकता है चार ही डिलीट हो या तीन हो ठीक है ना तो इसका भी पेपर पर फर्क पढ़ने वाला है ठीक है तो वहां पर देखो इस्ट्रूइंट के मार्स जो है एकदम उपर होने वाले हैं जिस तरह के से पिछली वीडियो की परिशा भी थी तो जो रिजल्ट 2018 में लगभग 68 के लगभग जनरल में सेलेक्शन हो गया था तो यह 10 नंबरों में मेरिट गिरी थी हाला कि उसमें पोस्ट भी काफी कम थी जहां तक मुझे पता है दो 200 से भी कम थी लगभग 196 के अरांड ऐसी थी उसमें ठीक है तो अगर आप पोस्ट के हिसाब से देखते हैं त नॉर्मलाइजिसन की परकेर आजाती है दूसरी जो आयोग की तरब से भी गलती हो जाती है यानि की कोशन जो डिलीट करने पड़ते हैं उससे थोड़ा सा समस्या पैदा हो जाती है ठीक है कई बार क्या होता कि जो इस्टुएंट है मानलो उसके 62 मार्क्स है ठीक है ना वो 62 में है लेकिन उसकी सिफ्ट में कोई भी कोशन दिलिट नहीं हो रहा या दो गलत दो लेट हो रहे तो उसके 64 जाएंगे ठीक है लेकिन कोई दूसरा इस्ट्वेंट है मानलों उसके 58 है और उसकी सिफ्ट में आठ कुछन डिलिट हो रहे हैं तो 66 में पहुंच जाएगा ठीक है एड बने के बाद तो आप यहां से देख सकते हो कि कितने अभी जो 58 वाला था उसका सेलेक्शन हो रहा है मतलब ठीक है 62 64 वाले का नहीं हो रहा है तो यह वाला जो थोड़ा बहुत डिफ्रेंस आ सकता है रिजल्ट में यह देखने को मिल सकता है थोड़ा बहुती उलट फेर होना चाहिए मेरे हिसाब से तो बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए क्योंकि तीन सिफ्ट है और फिर ऑफलाइन पेपर भी है इस वज़े से लेकिन मेरेट बिल्कुल नीचे नहीं रहने वाली है अगर हम यह सोच के चलते हैं इसमें कि मेरेट कम रहेगी तो यह क्या है हमारी गलती होगी ठीक है अभी मान के चलते हैं देखो जिस इस्टुए स्टुएंट के वीडियो की कि सिफ्ट में मानvenue आपके 66 मांख सेंद इसमें आपके पांच कोशन डिलिट के मानव आपको मिलते हैं चार मिलते चार मिले टो आपके सतर हो अगये थे दो כ i9 लो वैसे तो सपामल नौरल जिस सकते हैं लेकिन पतने दो अगर पर पहुंच चुका है ठीक है और अगर अभी के हिसाब से वह स्टुटेंट यह मान के चल रहा था कि 70 से उपर वाले सलेक्ट हूंगे ठीक है लेकिन वह 66 वाला तो 72 पर चुका है च्छेंग उपर तो 70 वाला 76 पर चला जाएगा इस वी वज़े से यह मैट थोड़ा हाई बता चाहती जिसमें टाइपिंग टैस्ट भी है उसके बारे में भी थोड़ा आज हम डिसकस कर लेते हैं तो देखो जो 31 अक्टूबर को पेपर वा था वो दो सिफ्ट में था ठीक है अब उसमें क्योंकि टाइपिंग भी है हाना कि लगभग 200 कुछ पद उसमें ऐसे भी बन रह हो गया उसमें यह साइंस मागी भी थी लेकिन यह जो वीडियो की परिक्षा होगी और आपका 746 वाला होगा इसमें सेम से लेवस है यानि सेम तयारी वाले इस्ट है तो मोस्टी स्ट्वेंट यह मान के चलो की सतर सेसी परसेंट ऐसे थे जिन्होंने दोनों परिक्षाइन दी है और दोनों में बहतरीन परदस्वन किया है या थोड़ा बहुत ऊपर नीचे रहता है ठीक है अगर आपका लेवल सतर नंबर का है तो वहां हो सकता है किसी में आपके 68 हों किसी में 72 हो या किसी में 70 हैं दो तो यह आइडिया मिला है उनसे ठीक है अब हम इसके मेरिट के बात करते हैं तो देखो क्यूंकि इसमें टाइपिंग भी है ठीक और टाइपिंग में आपको पता है कि लगबग चार गुना ब्यरती बुलाई जाते हैं तो जाहिसे बाते इसमें डाउन जाएगी फर्स्ट म उसमें 2000 इसमें को बुलाए जाएगा ठीक है लेकिन क्या वह सारे 1500 टाइपिंग में बाहर होंगे ऐसा नियुकि तो या उनका किसी और एक्जाम में हो जाता है यह परस्थितिया सी बनती है तो जो हजार इसमें बचते हैं जिए टाइपिंग कौलिफाई करते हैं अब इनक तो इस परकार से होता है क्योंकि जो टाइपिंग के तहरी कर रहे हैं तो जाहिर से बात है कि एक दिहाई भाहर तो नहीं हो गए उतने थिका ना यह थरी वाई-4 यानि 75 परसेंट भाहर तो नहीं हो ठीक है तो इसमें मेरे चाप से जो है 65 प्लस का हो जाना चाहिए जनरल में बाकी में बहुत जाता अंतर तो रहेगा नहीं जैसे गल्स का फिर क्या होता है कि जरूनी की बहुत डिफरेंस पर आता है एक से दो नंबर को ही रहता है ठीक है तो मैं केवल उसकी बता रहा हूँ आ तैयरी कर रहे हो ताइपिंग भी ठीटा गए तो इसमें आप निकल जागा बहुत ज्यादा इस्पीड भी है नी इसमें 4000 की डिप्रेशन पर आ रहे हैं इसमें 4000 की डिप्रेशन इसमें मंगावाए EWS में और OPC में यह 64 इसमें प्लस है 64 मान की चलो ठीक है फिर SC का है 58 प्लस और ST के लिए 57 तो मेरे हिसाब से जो इसका मैरिट का मेरे हिसाब से यह अनुमान है ठीक है बाकी वीडियो वाली परिशा का मैंने आपको बताए दिया उसमें हाई रहने के कई कारण भी है क्योंकि द इसमें और भी अच्छे हैं लेवल 5-6 भी है उसमें तो लेवल 5-6 तो मेरे साब से 80 प्लस माक्स वालों को ही वीडियो परिशा में मिलेगा हूं ठीक है जिनके 80 प्लस क्रॉस कर जाएंगी माक्स उनको लेवल 5 और 6 मिलना है और फिर उसके बाद नीचे मेरिट आईगी ठीक तो इतनी लो भी नहीं रहेगी जो मेरिट मेरे साब से मैंने जो बताई रहेगी ठीक है धन्यवाद